स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DRDO ceptam 10 technician A post के लिए जो सीबीटी एग्जामिनेशन होने टायर वन के, वो 6 से 11 जनवरी तक के लिए प्रपोज्ड हो चुके हैं एंड आप सभी ने अपने एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लिए होंगे। अब अंतिम समय में आपको तैयारी कैसी करनी है उसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। टायर वन का पार्ट ए और पार्ट बी आप सभी को पता है, दो पार्ट में टोटल आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं, जिसमें से एक पार्ट में आपके चालीस क्वेश्चन होंगे और एक पार्ट में आपके अस्सी क्वेश्चन होंगे। कैसे इनकी तैयारी करनी जिससे कि आप यहाँ सिलेक्शन ले पाएँ। एंड आपसे हम यहाँ यही रिक्वेस्ट करेंगे, आप हर एक दिन को अंतिम दिन मानकर पढ़िए। आपका एग्जाम भले छः जनवरी को, आप ये मान के चलिए कल ही आपका एग्जाम है, और उस तरीके की अगर आप तैयारी करेंगे तभी आप डीआरडीओ में फाइट कर पाएंगे एंड अपना सिलेक्शन ले पाएंगे। टायर वन के बाद क्या होगा, मिनिमम पासिंग क्राइटेरिया कितना रखा गया टायर वन का, उस सब के बारे में बात करेंगे। एंड एक फाइनल स्ट्रेटजी आप कैसे पढ़ रहे हैं, आप लोग ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने पूरा सिलेबस अभी कंप्लीट कर लिया है या नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो आप बहुत पीछे हैं, आपको बहुत मेहनत की ज़रूरत है। अभी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। डिटेल्ड सिलेबस का एनालिसिस हमने ऑलरेडी बना दिया था, आप लोगों ने उसको देखा भी काफ़ी जब से एडमिट कार्ड आया और भी आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें क्वेश्चंस की, तो पेपर का लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश दोनों रहने वाला है एंड कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ऐसा आपके एडमिट कार्ड पे भी मेंशन है। तो आपको सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। देखिए टोटल क्वेश्चन है एक सौ बीस, ठीक। आपको टाइम मिलने वाला है डेढ़ घंटे। आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन पे आपको ठीक से एक मिनट टाइम भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। पार्ट ए आपका रहने वाला है नॉन टेक्निकल, जिसमें चालीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे एंड पार्ट बी आपका टेक्निकल, जिसमें अस्सी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे। अब यहाँ पे अगर पासिंग मार्क की बात करें तो फोर्टी परसेंट रखा गया है यहाँ पे general E W S and O B C candidate के लिए एंड थर्टी फाइव परसेंट आपका रखा गया टायर वन में for S C S T candidates के लिए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि एक सौ बीस क्वेश्चन में अगर हम फोर्टी परसेंट जोड़ें तो मिनिमम आपके जो है फोर्टी एट नंबर्स आने चाहिए, तभी आप क्वालिफाई होंगे, अदरवाइज आप यहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। उसमें भी वन रेशियो एट कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, वो ज़्यादा भी किए जा सकते हैं। जो आपका अगला टायर टू एग्जाम होगा, टायर टू का ट्रेड टेस्ट होगा, उसमें वन रेशियो एट कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, उसके अलावा वो बढ़ा भी सकते हैं, बट आपकी कोशिश चालीस परसेंट की नहीं होनी चाहिए। मिनिमम जो कट ऑफ जाएगा, कम से कम अगर जाएगा तो सेवेंटी प्लस आप मान के चलिए, सेवेंटी प्लस आप अगर आप स्कोर करते हैं तो आप उम्मीद रखिएगा इसमें सिलेक्शन का। अब यहाँ पे बात करें अगर तैयारी की आपकी, तो तैयारी ऑब्वियस सी बात है आप लोगों ने कर ली होगी अच्छे से। कुछ चीज़ें ऐसी जिनको आज हम यहाँ पे बताएंगे उन पे भी आप लोग फोकस कर लीजिएगा, जो कि आपके लिए प्लस पॉइंट होगा। तो सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों में क्या ध्यान रखना है आपको, उसके लिए बात करेंगे यहाँ पे। सेक्शन ए की बात करें तो मैथमेटिकल पोर्शन आपने अच्छे से तैयार कर लिया होगा सभी कैंडिडेट्स ने जो सीरियस होंगे डीआरडीओ को लेकर या किसी भी एग्जामिनेशन को लेकर। जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग पे भी आपने अच्छी मेहनत की होगी। जनरल अवेयरनेस में एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो अभी लेटेस्ट के थ्री मंथ के आपके जीके हैं, ठीक है, वो चाहे फीफा वर्ल्ड कप ही क्यों ना हो, इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से स्टडी कीजिएगा, इनसे क्वेश्चंस पुटअप हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ पे आप किन किन टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करते हैं उस पर भी बात करेंगे कि वो टॉपिक्स आप ज़्यादा कवर कीजिएगा। बाकी जैसे ही छः तारीख को एग्जामिनेशन होंगे, जिनके उसके बाद होंगे, हम कोशिश करेंगे उसका एक रिव्यू आपके लिए ज़रूर लेकर आ जाएंगे। अब यहाँ पे चालीस क्वेश्चन रहने वाले सेक्शन ए के, इन पे आप लोग ज़रूर फोकस करिए, अच्छे से फोकस करिए। एंड जो अस्सी क्वेश्चन है आपके सेक्शन बी के, जो कि आपके ट्रेड स्पेसिफिक होंगे, इनकी तैयारी के लिए देखिए दस दिन आपके लिए पर्याप्त है। अगर आपने पहले से क्वेश्चंस को रिपीट किया है, पहले से आपने दोहरा लिया है सारा अपना चैप्टर जो है। देखिए आप किसी भी ट्रेड से हों, अगर आप एक दिन में दो चैप्टर से तीन चैप्टर भी एक बार रिवीजन करते हैं, ख़त्म करते हैं अच्छे से ट्रेड थ्योरी के अपने, तो आपकी सेक्शन बी की तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी। आप किसी भी एक अच्छी ट्रेड थ्योरी की बुक से अगर पढ़ाई कर रहे हैं, आपने कोई क्वेश्चन बैंक खरीदी हुई है, तो कोशिश कीजिए हर दिन उनको रिवाइज़ कीजिए, हर दिन अपने मॉक टेस्ट लगाइए। आप अगर किसी एप्लीकेशन या किसी को ज्वाइन करके मॉक टेस्ट दे रहे हैं, या बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट आपको गूगल पे अवेलेबल मिल जाएंगे, वहाँ से आप जाके टेक्निकल का आपका जो भी ट्रेड है उसके खूब सारे मॉक टेस्ट दीजिए। और ट्रेड थ्योरी की जो बुक है उनको अगर आप सरसरी निगाह से भी पढ़ते हैं तो क्वेश्चन आंसर ना करने के बजाय भी आप जब थ्योरी पढ़ते हैं उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में ऑटोमेटिक पुटअप हो जाएंगे। और जब भी आप कोई मॉक टेस्ट दीजिएगा, पेपर सॉल्व कीजिएगा, तो पहले से आंसर मत देखिएगा, पहले आप लोग आंसर खुद करिएगा, फिर मिलान करिएगा, क्योंकि पहले से आंसर देख लेते हैं तो आपका माइंड ये जजमेंट कर लेता है यहाँ यही सही था, यही हम भी सोच रहे थे, जबकि एक्चुअल में कंडीशन कुछ और रहती है। तो ये आपके एक सौ बीस क्वेश्चन रहने वाले हैं एंड इनकी तैयारी आप इसी तरीके से करिए। इसमें जो पोर्शन आपका वीक है उस पर आप थोड़ा सा ज़्यादा फोकस कर लीजिए, स्पेशली जो जनरल अवेयरनेस है आपकी, जनरल नॉलेज है, उसको लास्ट के थ्री मंथ्स का आप सारा न्यूज़ लेटर एंड सब कुछ जो करंट है उसको आप दोहरा लीजिए एक बार। पत्रिकाएँ अगर कोई पढ़ रहे हैं तो उनको अच्छे से पढ़ लीजिए। एंड जो सेक्शन बी है उसके लिए अपनी ट्रेड थ्योरी पे आप फोकस करेंगे तो आपका एग्जामिनेशन बहुत अच्छा जाने वाला है। यहाँ पे ये मान के चलिए अगर अस्सी क्वेश्चंस होते हैं तो अस्सी क्वेश्चन में जो चालीस क्वेश्चन होते हैं लगभग ना, वो बहुत ही बेसिक लेवल के होते हैं। वो इतने बेसिक होते हैं कि कई बार आप उन्हें गलत करके आ जाते हैं क्योंकि आपको लगता है ये तो पूछे जाने लायक ही नहीं थे। अगले जो बीस होते हैं वो थोड़े मॉडरेट होते हैं और जो बाकी बीस होते हैं वो आपके हार्ड लेवल के होते हैं। इन बीस में से जो दो चार क्वेश्चन पुटअप कर लेता है, इस बीस में जो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा क्रैक कर लेता है वो आसानी से किसी भी एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर जाता है। अब सेक्शन ए के बाद टायर वन के बाद हम टायर टू की अगर बात करें तो ये आपका ट्रेड टेस्ट होगा। टायर टू में कुछ कैंडिडेट्स हैं ऐसे जो सेलेक्ट हुए हैं डीआरडीओ में, बीएआरसी में या बीआरओ में, उनके ट्रेड टेस्ट में क्या चीज़ें कराई गई थी, कैसे पूछी गई थी, उसके बारे में हम ज़रूर एक वीडियो सेपरेट आपके लिए बना देंगे। लेकिन पहला फोकस है आप सभी का टायर वन के लिए एंड हमारी शुभकामनाएँ आप सभी के साथ हैं। यहाँ बाकी सिलेबस भी आप डिटेल में देख सकते हैं, क्या क्या टॉपिक्स आपको यहाँ पढ़ने पड़ेंगे, तो ये ध्यान दीजिएगा। स्पेशली ये जनरल अवेयरनेस, जैसे हमने बताया करंट अवेयरनेस, नेशनल इंटरनेशनल, जैसे इंटरनेशनल में अगर फीफा है तो वो इंटरनेशनल न्यूज़ है एक तरह से, इन सबको आपको अच्छे से कवर करना होगा।
इसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज में सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, जो सेंटेंस एरर होती हैं, बीच में क्या एरर है, सेंटेंस का correction, fill in the blank, sentence के अरेंजमेंट या वर्ड के अरेंजमेंट और कंप्रहेंशन, इन पे आप फोकस करिएगा। डेली अगर आप 10 10 20 20 भी यहाँ पे याद करेंगे तो आप काफ़ी अच्छा कर पाएंगे इसमें। तो यही सिलेबस है। बाकी ट्रेड थ्योरी आप लोग अच्छे से स्टडी कीजिए। आप किसी भी पब्लिकेशन की बुक पढ़ रहे हैं, बुक में लगभग सिलेबस सारा थोरोली कवर किया रहता है, बशर्ते हम लोग कुछ चीज़ें इग्नोर कर देते हैं, इसलिए हमसे वो टॉपिक्स छूट जाते हैं और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन का हम आंसर फिर नहीं कर पाते हैं। तो बुक आपकी सबसे अच्छी साथी है, लेकिन स्पीड बनाने के लिए और किसी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको मॉक टेस्ट देने भी ज़रूरी होते हैं, तो उनको भी आप ज़रूर देते रहिएगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी कोशिश करिए सॉल्व कीजिएगा। ज़रूरी नहीं डीआरडीओ के क्वेश्चंस हो, अदर जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके भी अगर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिलते हैं आपके ट्रेड से रिलेटेड, तो उन्हें आप अच्छे से सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। बाकी हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं। एंड टायर 2 पे एक डिटेल्ड वीडियो आपको मिल जाएगा। जिस तरह से हमने टायर 1 के सिलेबस का डिटेल्ड वीडियो आपके लिए एनालिसिस किया था, उसी तरह से टायर 2 का ट्रेड टेस्ट में किस किस ट्रेड में क्या क्या पूछा गया अभी तक, कैसे पूछा जाता है, टूल्स कितने पहचानवाए जाते हैं या कुछ वहाँ पे कराया जाता है, 1 से 2 घंटे की ड्यूरेशन का ये होता है, उस पर हम ज़रूर एक वीडियो बना देंगे। फिलहाल के लिए अभी आपका फोकस होना चाहिए टायर 1 पे, एंड इसमें आपको अच्छा स्कोर करना है क्योंकि आपका सिलेक्शन इसी के बेसिस पे फिर टायर 2 में होगा। तो आप सभी ने देखा ही होगा, अपना एडमिट कार्ड भी आपने डाउनलोड कर लिया होगा। आपका एग्जामिनेशन जहाँ पे है वहाँ टाइम से पहले आप पहुँच जाइएगा, क्योंकि विंटर सीजन है, थोड़ी सी प्रॉब्लम भी आपको हो सकती है ट्रैवल में, ट्रेन्स वगैरह भी लेट चल रही हैं, तो कोशिश करिए एक दिन पहले पहुँचने की। ऐसा मत करिएगा कोई कि 4 घंटे पहले आपका ट्रेन वहाँ पहुँचा रहा हो, तो ये भी हो सकता है कि आपकी ट्रेन लेट हो जाए और आप एग्जामिनेशन देने से वंचित रह जाएँ। फिलहाल ऐसा किसी के साथ ना हो, यही हम प्रे करेंगे। एंड आप सभी के उज्जवल भविष्य की हम कामना करेंगे। आप लोग खूब मेहनत करिए, आगे बढ़िए। हमारी यही कामना है कि आप सभी लोग अच्छे से सेलेक्ट हों। Thank you very much. बने रहिएगा चैनल पे, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना और खूब पढ़ाई करते रहिएगा। बेस्ट ऑफ लक एडवांस में आप सभी को।